बिहार को शर्मसार करने वाली एक और घटना सामने आई है दरबंगा में एक आटो ड्राइवर ने पांच साल की बच्ची से हैवानियत की है पीड़ित बच्ची को खुन से लत्पत हालत में दरबंगा मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल में भरती कराया गया है यहाँ बच्ची कॉपरेशन किया गया है वहीं मामले की गनभीरता को देखते हुए डिएसपी अनोच कुमार भी पीड़िता को देखने अस्पताल पहुँचे जिसके बाद उन्होंने घटना की पुष्टी की और आगे की करवाई करेंगे और अभी बरत्मान में उसका ट्रिट्मेंट चल रहा है और आगे करवाई की जा रही है वहीं पुलिस ने इस मामले में केस तरश कर लिया है और खबरों के मुताबिक देर रात आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है दरबंगा से न्यूज के लिए रोहित कुमार की रिपोर्ट झाल